सभी दोस्तों को नमस्कार। जैसे कि आप एक जो है अच्छे नेटवर्कर बनना चाहते हैं तो सबसे पहले अच्छे से लोगों को सही तरीके समझाना है, लोगों को काम समझाना है, लोगों को रूल रेगुलेशन समझाना है। अपने जो है जिस कंपनी में आप काम करते हैं, जैसे S L P S A W P L में आप काम करते हैं तो सबसे पहले उसके रूल रेगुलेशन को अच्छे से समझा देना है। और कभी भी किसी भी प्रकार से उन्हें जो है कि कोई लालच या किसी प्रकार का आशा नहीं देना है कि आपको बैठे घर पैसा आएगा। ऐसा तब होता है जब हम खूब संघर्ष कर लेते हैं, घर बैठे पैसा तब आता है जैसे मान के चलिए कोई बगीचा लगा दिया, सौ पेड़ लगा दिया, उसके बाद दस साल बाद वो जब बगीचा तैयार होता है तो बैठे उसमें पैसा आने लगता है। तो इस प्रकार से हो सकता है, ऐसा तरीका हो सकता है। लेकिन ये नहीं है कि आप आज आईडी लगा दो, कल से आपका पैसा आना शुरू हो जाएगा। कुछ रूल रेगुलेशन हो जाता है, तरीका होता है, उसको आपको फॉलो करना पड़ेगा। तो ये अपने जो है डाउनलाइन को विशेष रूप से समझाना, उनको लगातार जो है बताना। और सबसे बड़ी बात एक और है कि आपको ये लगता हो कि आपके इनकम को देखकर, आपके काम को देखकर, आपके सारा कुछ देखकर कोई आपके साथ आ जाएगा। और सबसे बड़ी खास बात कि अपने लोग, बहुत विशेष बात होती है कि अपने लोग आपके साथ आ जाएँगे। तो ऐसी मूर्खता, ऐसे दिमाग में कोई बात कभी मत लाना, क्योंकि आपका इनकम देखकर, आपके काम को देखकर, आपको देखकर ओनली फॉर लोग जो आपको केवल ईर्ष्या करने वाले हैं वो ईर्ष्या करेंगे और नाइन्टी नाइन्टी परसेंट वो अपने अंतिम ज़िंदगी तक यही सोचेंगे कब ये फेल हो। चाहे जितने भी उच्च लेवल पर आप पहुँच जाओ, लेकिन वो आपके साथ नहीं आने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको अपने इनकम को और अपने तरीके को उन्हीं को बताना है जो बताने लायक हों। अपनों के साथ बिल्कुल शेयर नहीं करना है। अपने वही होते हैं जिनके कुछ सपने होते हैं और जिनके कोई सपने नहीं होते, वो ऐसे ही दूसरों के फेल, मतलब दूसरों को फेल होता केवल सोचते हैं। उनके दिमाग में सभी के लिए फेल लिख जाता है और वो अपने जीवन में तो फेल हो ही चुके होते हैं, उनके कोई सपने नहीं होते हैं, उनकी कोई इच्छाएँ नहीं होती हैं। तो ऐसे लोगों के साथ आप चाहे जितना भी अपना करोड़ों का बिजनेस जो आप कर रहे हैं उसको भी शेयर करें तो कहीं भी नहीं जा सकते, वो जहाँ बैठे वहीं बैठे रहेंगे। नाइन्टी नाइन्टी परसेंट उनके दिमाग में फेल लिख चुका है तो दुनिया को फेल ही होता देखेंगे, दुनिया कब डूब जाएगी, दुनिया में कब प्रलय आ जाएगा। ओनली फॉर उनको बैठकर यही सोचना है। <clears throat> हमेशा अलग टाइप वो सोचेंगे, वो उसके साथ धोखा हो गया, वो उसके साथ धोखा हो गया, नेटवर्क में जो है ये सब होता है, उस वो लुट गया, ये लुट गया, ऐसे इस प्रकार से उनके दिमाग में आता रहेगा। आप चाहे जितनी बड़ी इनकम दिखा दो, आपका चाहे कितना खास ही क्यों ना हो, नातेदार रिश्तेदार, उसके आ, सपने बड़े नहीं हैं तो आपके साथ वो काम कभी नहीं करेगा। ओनली फॉर आपको केवल डूबता हुआ देखना चाहेगा। तो ऐसे कभी भी अपना समय बर्बाद ना करें इन लोगों के साथ।
आप ओनली फॉर अपने काम पर फोकस दें, आप बाहर निकलें, जिनके सपने बड़े हों उनसे बात करें और जिनके सपने बड़े होंगे वो कामयाब होंगे, वही काम करेंगे आपके साथ। ये नहीं है कि आपके हित मित्र फ्रेंड्स यही ये सब आपके साथ काम देंगे, ये कभी भी साथ नहीं दे सकते, साथ वही दे सकता है, चाहे अजनबी हो चाहे जैसा भी हो, बस उसके सपने होने चाहिए, कुछ उसके लंबी सोच होनी चाहिए, बड़े सपने होने चाहिए। तो सबसे बड़ी विशेष बात ये ध्यान रखिएगा, आपको वहीं अपने जो है सीक्रेट बातों को जो है बताना है या जो है सबके सामने प्रस्तुत करना है जहाँ पर उसको तवज्जो दिया जा सके। और ऐसे ना होता तो कहते हैं अगर एक पड़ोसी अमीर है और या अमीर हो गया है तो उसको दूसरा पड़ोसी देखकर अमीर हो जाएगा, ऐसा कभी नहीं हो सकता। जो आलसी हैं, जिनको काम से कोई लगाव नहीं है, फिर एक बार मैं यही कहूँगा, जिनके सपने बड़े नहीं, जिनके जीवन में कोई सपने नहीं है या वो कुछ अच्छा करने के तरीके नहीं अपना रहे हैं और आलसी हैं, तो ऐसे लोगों से आप दूर रहिए, नहीं इनके पीछे आप सालों गंवा देंगे, ये कुछ नहीं करने वाले। ओनली फॉर ऐसे भी हो सकता है कि आपके भरोसे बैठे रहें कि आपका फेल हो तब उनको आनंद आए। ओनली फॉर आपके फेलेड की प्रक्रिया को देखेंगे। तो ऐसे लोगों के साथ बिल्कुल कोई बातचीत ना करें, ना लगातार जुड़े रहें, नहीं तो आप भी निगेटिव हो सकते हैं। नेटवर्क एक बहुत बड़ी बात है और इसको समझना सीखना अभी शुरुआत आपने किया होगा जीरो परसेंट जीरो परसेंट, जब तक आप इसको अच्छे से समझना और सीखना सौ परसेंट तक नहीं ले जाएंगे तब तक आप सफल नहीं हो पाएंगे। धन्यवाद। तो एक विशेष बात याद रखें, किसी को अपने इनकम को दिखाकर या किसी को बड़ी बड़ी जो है अपनी जो है आमदनी दिखाकर कि हम कर रहे हैं या कमा रहे हैं, ऐसा सोचकर किसी के साथ आप जुड़ना चाहें या उनको अपने साथ अट्रैक्ट करना चाहें तो कभी ऐसा नहीं हो सकता। जिनके पास सपने होंगे वो आपके पास खुद दौड़ के आएंगे, खुद काम करने के लिए वो इच्छुक होंगे और बार बार पूछेंगे, काम को देखेंगे, बिना कहे ही वो मीटिंग और सेमिनार में जाएंगे। तो जब इतना ध्यान रखें कि आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है किसी से, केवल एक बार और जान पहचान वालों को केवल एक बार, अगर वो पूछते हैं तो एक बार बताना है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं बताना है। उसके बाद उनको सीधा सेमिनार और मीटिंग के लिए कहिए। अगर ऐसा वो कर पाते हैं तो काम करेंगे, नहीं तो अगर सभी लोग केवल देखकर या दिखाकर, तो ऐसा हो जाता है कि पड़ोसी भी जो है करोड़पति अगर हो गया हो, अमीर हो गया हो, बड़े बड़े बंगले बनवा लिए हो, तो बगल वाला जो झुग्गी झोपड़ियों में रहता वो भी देखकर, अगर देखने से ही हो जाता तो वो भी देखकर जो है बंगले बनवा लेता। ऐसा कुछ नहीं होता देखने से, देखते तो दुनिया है, देखती है, सभी लोग देखते हैं।
सबसे बड़ी बात है कि जिनके अंदर डिज़ायर या सपने, इच्छाएँ बड़ी हो गई हों और उनको कुछ कर गुजरने की तरीका अपना रहे हों, उनके साथ आप लग जाइए, उनका हेल्प करिए और हेल्प के साथ काम करिए। आप कभी भी निगेटिव नहीं होंगे। लेकिन ऐसों के साथ आप मत खड़े हो जहाँ जिनके सपने नहीं हैं, ओनली फॉर उनको दूसरों को फेल होते देखना है कि आज ये मरेगा, कल वो मरेगा, कल वो फेल हो जाएगा, कल वो लुट जाएगा। ऐसा हमेशा सोचने वाले निगेटिव जो सोचते हैं उनके साथ कभी भी आप खड़े ना हो, नहीं तो आप भी अपने नेटवर्क सिस्टम में निगेटिव हो सकते हैं। तो ऐसे लोगों से बहुत दूर रहिए जिनके पास कोई सपने नहीं हैं, जो एकदम आलसी हैं, ओनली फॉर कहते हैं तुम करो उसके बाद हम कर लेंगे। ऐसों के साथ बिल्कुल नहीं खड़े होना है आपको। धन्यवाद।